सोन भदर के रेनु कूट में 30 सिप्तंबर को रेनु कूट नगर पंचायत अध्यक्ष परशाद सिंग की बदमाशन ने उनके अवास के बाहर गोली मार कर हत्या कर दी थी जिसके बाद सोन भदर पुलिस ने हत्या का खुलासा करते हुए पूर्ण नगर पंचायत अध्यक्ष अनील सिंग वो उनके चार साथियों को गिरफतार कर जेल भेज दिया था सतापक्ष से जुड़े होने के कारण पूर्ण नगर पंचायत ध्यक्ष नील सिंग वह उनके गिरफतारी को लेकर मृतक नगर पंचायत ध्यक्ष के समर्थकों को चक्का जाम अब बड़ा अंदोलन करना पड़ा था जिसके तहट आज कुंडा विधायक रगू राज प्रताप सिंग राजा भईया मृतक पूर्ण नगर पंचायत ध्यक्ष प्रताप सिंग के परिजनों से मुलाकात की और हत्यारों को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने के लिए कहा उन्हेंने कहा कि मैं मुख्या मंत्री से स्वयम इस विश्य में बात करूँगा और उनको सारी बातों से अवगत करवाऊंगा चाहे वैं किसी भी दल से जुड़े हुए हूँ उन्हेंने कहा कि इस दुख की गड़ी में हम पिरित परिवार के साथ हैं और सरकार से नुरोद करेंगे कि इनकी हर संभव वदत की जाए जिस तरह से सोन भद्र में हत्याओं का दोर चल रहा है अभी इसके पहले पिछले साल नगर पंचा चोपन की हत्या हुई अद्यच की उसके मुख आरोपी अभी तक नहीं पकड़े गए उसके बाद उंभा कांडुवा उसके बाद ये रेनु कुट में नगर पंचा अद्य इसके अध्या होई इस पर क्या कहना चाहेंगे आप बबलु जी का हमारे बीच में से चले जाना उनकी निशन सत्या है हमारी व्यक्तिकत कुशकी है इसके पहले कि जो गटनाओं जिनका आपने जिकर किया उनके बारे माधिक ज्यानकारी नहीं है लिकिन आपके माद्यम से जरूर कहना चाहें कि निश्पक्ष्विवेचना इसमें होगी यह सुलिशित कराया जाएगा कि जो इसके दोशी है वो तंडित हों वो कड़ी से कड़ी सेदा मिले और इस मामले में मानिकुस मंत्री जीसे मिल करके हम कही लोग और उनको तथ्यों से अवगत कराएंगे और जैसे वो दोशी है कोई दल की बात नहीं है जो भी दोशी होगा प्रशासनिक उसके कड़ी करवाई और उनको दंडित कराने का हमारी तरफ से जनसत्ता दल की तरफ से पूरा सेयाद रहेगा और हम लोगों को उसमत्ती से मिलकर पीरिस परिवार में जो आशंका जता ही है ज जो घट्टा के विशे में डीटेल दीए हैं, तो अमने रखीए हैं, सिधे इसके मुखंसी जी से ही बात होगे, उसको भी अहां पतुता वार्था में कहना हुँए हैं। जो भी परिजन से आपने मिला है, तो प्रसासन के विशे क्या कहना चाहेंगे जो भी तक प्रसासन के लिया रही हैं। यह बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को, लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें। घंदेवाद।